हेलो फ्रेंड्स कैसे आँ तो दोस्तों आज बना रखी है मैंने कच्चे के लिए की सब्जी आप देख सकते हैं तो चलो दोस्तों सब्जी बनाना स्टार्ड करते हैं तो यह मैंने यहां पर पांच पीस कच्चे के लिए यह है जो बिल्कुल से कच्चे हैं आप देख सकते हैं पूरी तरों से कच्चे के लिए हैं यह तो इसको सबसे पहले हम बॉयल करेंगे तो चलो दोस्तों इनको बॉयल करने के लिए पतेले में डाल देते हैं और यह मैंने पतेले में डाल लाओं में आप देख सकतें दोस्तों हम इसमेंट करेंगे हम पानी अ कि पानी से इसको भर देंगे में और इसको चूले में चड़ा देंगे और यह रखा से डखकन डख देंगे तो दोस्तों पांच मिनट हो गए हैं बोईल होते हुए एक बार हम चेक करेंगे केले बोईल हुए या नहीं हुए तो दोस्तों अभी नहीं हुए है आप देख सकते हैं अभी कच्छे हैं आओ हैं जो दोस्तों 10 हमारे केल हो गये है तो इसको निकाल देए हम नीचे और इसको पाने पतेले और दोस्तो जो ये केले हैं इस पहाड़ी केले हैं ये उत्राखंड में पाया जाता है तो हम इनको एक्ए कर के छिलेंगे अच्छे सो आप सकते दोस्तों बाड़ेbolag कितने बढ़िया से कितने अच्छे से हमारे के लिए बॉइल हो गए हैं और इनको आप बॉइल ऐसे करना है जैसे हम आलो बॉइल करते हैं ना मुझ में कचा लगना चाहिए और अच्छे से बॉइल हो जाए तो चलो दोस्तों कि दोस्तों हमने पूरे अकेली चलिये हैं अब इनको काटेंगे हम डायमन कटिंग में दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे केले कितने अच्छे तरह किसे बॉइल होर के हैं और इसी तरह किसे काटना है दोस्तों डायमन कट में थोड़ा तिर्चा तिर्चा करके आप देख सकत है कि अच्छे से काटे और आप देख सकते हमने केलो की पूरी कटिंग कर दी है कि इसके बढ़िया और कितने अच्छे लग रहे केले करने के बाद तो चलो दोस्तों बनाना इस्टाड करते हैं कडाई रख दी चूले में और इसको अच्छे से गरम करेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों अब इसमें डालेंगे हम और तेल कि यहां पर देख सकते हैं यहां पर टमाटर हो गया प्याज हो गया और लाल मिर्च और धनिया चौप कर रहा है और यह रहे हमारे बॉयल के लिए तो दोस्तों मैं इसमें डाला है कि साबुत धनिया और इसको अच्छे से ब्राउन कर देंगे आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें डाला में हलका जीरा इसको अच्छे से ब्राउन कर देंगे अब इसमें करेंगे हम लाल मिर्च एड़ और अच्छे से बून देंगे कि और यह हमारी ब्राउन हो चुकी है आप देख सकते हैं इसमें डालेंगे हम बारी कटा हुआ प्याजो और इसको अच्छे से भून को देंगे है आफ देख सकते हैं दोस्तो है और ऐसको सिते बून देंगे अधे हमारा 은 हमारा ब्राॉन हो गया है अब इसमें हमने टमातड़ एकर दिया है अब देख सकते हैं और टमाटोगो भी अच्छे से बून लेंगे अब इसमें डालेंगे महल का नमक जिससे कि हमारा प्यास टमाटर अच्छे से कल जाए और एक बढ़िया आसी ग्रेवी तयार हो जाए कि तो आप देख सकते दोस्तों और हमारी ग्रेवी लगबग लगबग तयार हो गई है आप देख सकते हैं दोस्तों अब इसमें एड़ करेंगे हम बॉयल केले अभी हमें इसमें मसाले निडालने हैं और ना तो इसमें हमें पानी एड़ करना है नहीं तो फिर सब्जी में मजा नहीं आएगा और अब ही ग्रेवी और तेल है इसी में हमें केलों को भूनना है बडिया से तब जाके हमारे केले अच्छे से फराया उपाएंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों क्वाग एड़को हमें अच्छे से भूते रहेंगे दाइड़ के यह दूस्तों मैंने मिक्स मसाली लिएैं, इसमें सारे मसाले मिक्स है हैं, थोड़े मसाली में इसमें unt डालूंगा, आब लोसटों आप इसमें डालू कामें, एक पकेट किचन किंग एक पकेट मने इसमें किचन किंग डाला है और इसको अच्छे से mix करदेंगे, तो आप देख सकते हैं दोस्तों आप इसको अच्छे से भूनते रहेंगे इसमें हम अच्छे से बढ़िया से मिक्स कर देंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हैं कच्छे के लिए की सब्जी बनाने की स्टाइल ना हमने इसमें पानी एड किया है और आप देख सकते हैं तभी ये इतनी ड्राइ और इतनी बढ़िया और इतनी टेश्टी बनी है आप देख सकते दोस्तों कि इतनी प्यारा कलर आ रहा है हमारी कच्छे के लिए की सब्जी का आप देख सकते हैं दोस्तों और लाइक करना शेयर करना कमेंट करना दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में